नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Suresh Kumar Eklavya और आप देख रहे हैं Hindustan news & tips. दोस्तों, आज आपके इस चैनल को धनवंत झिक्का जी होस्ट करने जा रहे हैं। वे एक एनआरआई हैं और ब्रिटेन में रहते हैं। धनवंत झिक्का जी से ज्यादातर मित्र परिचित होंगे। वे एक एक्टर भी हैं और एक सिंगर भी हैं। उन्होंने कई बॉलीवुड, हॉलीवुड और पंजाबी फिल्मों में काम किया है। ये मेरी खुशनसीबी है कि हम दोनों ने कई प्रोजेक्ट पर साथ काम किया है और अभी भी कर रहे हैं। मेरे मन में एक उत्कंठा थी कि भारत चीन की टेंशन पर मीडिया में किस तरह की खबरें चल रही हैं, वहां के नागरिक इस विषय में क्या सोचते हैं। धनवंत जी ने खुलकर इस विषय में बताया है, साथ ही एक हिंदुस्तानी के तौर पर अपनी भावनाएं भी व्यक्त की है। तो आइए सुनते हैं सिंगर और एक्टर धनवंत झिक्का जी को।
आई थिंक मोदी जी ने बहुत ही अच्छी बात कही थी कि शांति तभी होती है जब दोनों तरफ, दोनों पार्टीज ताकतवर हों।
ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਲ ਤੇ ਲਾ ਲੈਨੇ ਆਂ, ਅਸੀਂ ਵੱਡਿਆਂ ਵੱਡਿਆਂ ਜ਼ਖਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੱਸ ਕੇ ਸਹਿ ਲੈਨੇ ਆਂ।
सुरेश पाजी, सबसे पहले आपके channel Hindustan news & tips के जितने भी चाहने वाले हैं उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत सत्कार। सर, आपका पहला एक सवाल था कि ब्रिटिश मीडिया जो है या फॉरेन मीडिया जो है वो चाइना India की टेंशन है जो उसको किस तरह से देखता है। इसके साथ ही कुछ और सवाल थे जिनका जवाब मैं कोशिश करूंगा कि दे पाऊँ। यहाँ के जो मीडिया में थोड़ा आया था वो था कि किस तरह से आ, भारत के, हिंदुस्तान के 20 जो जवान हैं वो शहीद हुए हैं, तो उनकी न्यूज़ जो थी वो वो आई, आ, क्योंकि चाइना ने स्वीकार नहीं किया था तो उसके ऊपर कोई इतना अटेंशन जो है वो पेड नहीं किया। वैसे भी इस इसके बारे में बहुत ज़्यादा कोई न्यूज़ जो है यहाँ पे नहीं है। हाँ, लेकिन जो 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 फॉरेन मीडिया है वो स्ट्रेटिजिकली इसके बारे में जो सोचते हैं उसके बारे में लिखा गया है, और वो ये है कि कि भारत के ऊपर जिस तरह से चाइना ने जो प्रेशर डाला हुआ है या टेंशन क्रिएट की हुई है, उससे एक जो सबसे ज़्यादा उसका फ़ायदा या उसकी इम्प्लीकेशंस ये होंगी कि जो हिंदुस्तान है वो अमेरिका के और अमेरिका के जो एलाइज हैं उनके ज़्यादा नज़दीक हो जाएगा, जो कि shift in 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 strategy होगी। उसकी इनको पहले भी तमन्ना थी और अब भी है, और अब इनको ये एक आशा है कि, और इनका एक एक सोचने का ढंग है कि सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो है वो इसका ये होगा कि इनकी नज़दीकियाँ जो है वो बढ़ जाएंगी। और उसका एक और पहलू है जो शायद आप तो जानते ही हैं कि जब किसी का सामान बिक रहा है तो उनको बहुत खुशी होती है, क्योंकि बिलियंस में तो हिंदुस्तान अभी बाय कर रहा है सामान, तो रशिया को 12 बिलियन बहुत बड़ी रकम है उनके लिए। अब अमेरिका ने तैयारी की है कि वो भी हमारे पायलट्स को ट्रेन करेंगे, मुफ्त में नहीं करेंगे और बिना वजह नहीं करेंगे। उनको भी ये आश्वासन होगा या उनके दिमाग में ये होगा कि हमसे भी जहाज़ जो हैं वो ख़रीदे जाएंगे। तो वो भी जो है एक एजेंडा जो है वो चल रहा है। कुछ दिन पहले एक ऑस्ट्रेलियन न्यूज़पेपर में, न्यूज़पेपर में एक्चुअली न्यूज़ चैनल पे एक एनालिस्ट थे जिन्होंने कुछ बातें कही और काफ़ी हद तक वो शायद हमें एक्सेप्ट भी करनी होंगी। उन्होंने माना कि, कि, कि चाइना जो है वो हिंदुस्तान से थोड़ा सा ताकतवर हो सकता है या है, क्योंकि लेकिन उनका कहना था कि ये वो जो अपने बोलते हैं कि 19-21 का जो डिफरेंस है इससे ज़्यादा नहीं है। और लेकिन उनका एक जो एनालिसिस था वो ये था कि चाइना को कोई भी एक्सपीरियंस जो है फाइटिंग का नहीं है। सिर्फ मैदान में तोपें चलवा देना या प्रिसीजन जो वेपनरी है उसको शो ऑफ करना, उससे जो लड़ाई का एक्सपीरियंस है वो नहीं आता है। और उसकी एक बहुत बड़ी कमी है जिसकी वजह से उनका ये विश्वास था और विश्वास है कि अगर ऐसा कुछ होता है, मिस हैपनिंग होती है, तो उनके हिसाब से भारत जो है वो चाइना को लद्दाख से खदेड़ देगा। अभी एक अभिजीत मिश्रा, अभिजीत मित्रा शायद उनका नाम था, कुछ ऐसा नाम था उनका, कोई डिफेंसिव ऑफेंस नाम का कोई एक चैनल है जिस पे उनकी इंटरव्यू थी या जो कह रहे थे, उनका कहना था कि हमारे पास हथियार थोड़े कम हैं, हमारे पास 40 हैं, उनके पास 400 हैं, कुछ ऐसा इस तरह की बातें थी। देखिए वो पुरानी बातें नहीं हैं, बहुत एडवांस वेपनरी है। अब एक चीज़ को उड़ाने के लिए 10 बमों की ज़रूरत नहीं है, और इसका ये मतलब नहीं कि मैं कोई न्यूक्लियर वेपन्स की बात कर रहा हूँ। इन जनरल जो है कन्वेंशनल वॉर में भी इतनी देर तो कोई लड़ाई नहीं चलेगी कि क्या होगा। तो किसी भी हिंदुस्तानी को शायद इस बात से कोई घबराहट नहीं होनी चाहिए कि शायद हमारे पास थोड़े से जो एम्यूनिशन है उनसे कम है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जिगरा जो है वो वही काफ़ी है। एक और बात जिसके बारे में थोड़ी चर्चा जो है कभी-कभी होती है वो यह है कि कि चाइना में जो है पीपल्स जो पार्टी लिबरेशन पर जो भी इसका नाम है, P P L P L A और क्या बोलते हैं इसको, तो जो आर्मी है उसमें आपकी कंपलसरी भर्ती होती है, आपको वो साल जो है वो कंप्लीट करने पड़ते हैं। तो उसके अपोजिट जो हिंदुस्तान है वहाँ पे लोग अपनी मर्ज़ी से भर्ती होते हैं, और जब भर्ती होते हैं तो दिल में एक तमन्ना होती है कि देश के लिए मर जाएंगे, मिट जाएंगे, लेकिन देश को आँच नहीं आने देंगे। अब एटीट्यूड का और जो साइकोलॉजी है उसका यहाँ पे बहुत बड़ा फ़र्क है दोनों देशों में। अब मैं अपनी एग्जांपल दूं कि अगर कोई मुझे कहे कि ये लिए बंदूक उठाइए और वहाँ पे जाके लड़िए बॉर्डर पे, तो मैं कहूँगा यार मैं तो एक्टर आदमी हूँ, सिंगर आदमी हूँ, मुझे तो गाना है, मुझे एक्टिंग करनी है, लेकिन अगर तो लड़ने की जो तमन्ना है वो थोड़ी जो एटीट्यूड है वो थोड़ा अलग होता है। एक जो और इशू है कि बहुत सी जो बहुत से देश जो हैं उनकी डिपेंडेंसी है चाइना की प्रोड्यूस पे, कि जो बहुत सा सामान है वो चाइना से लेते हैं और लेते रहे हैं इन द पास्ट. लेकिन ये भी एहसास हो चुका है बहुत सी कंट्रीज़ को कि वो डिपेंडेंस जो है उनको उनको बहुत ही उनको कम करना होगा, और उसका इम्प्लीकेशन उसकी इम्प्लीकेशंस जो हैं वो चाइना की इकोनॉमी पे जो हैं वो जाएंगी। थोड़ी जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ जो हैं जो देश में चल रही हैं, शायद उनका जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो फॉरेन मीडिया में उसकी थोड़ी सी झलक है कि ऐसे वक्त में शायद सभी पार्टीज़ को मिलकर जो लीडरशिप है हिंदुस्तान की उसको सपोर्ट करना चाहिए, और गलियों में निकलकर शायद जो पेट्रोल वगैरह के इश्यूज़ हैं उनको अभी देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि काफ़ी डिफ़िकल्ट टाइम है। बस उसी पे थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि इंटरनल जो इश्यूज़ होते हैं वो आपको डाइवर्ट करते हैं, और शायद इस वक्त प्राइम मिनिस्टर मोदी को जो है वो फ्रीडम ऑफ थॉट की बहुत ज़रूरत है। चारों तरफ से खींचने की जो कोशिशें हैं उनको वो शायद बंद होनी चाहिए। और अंत में सर, बहुत गर्व है, बहुत ही प्राउड है हमें अपनी आर्मी पे, शहीदों पे, जिनकी जिन्होंने जान दी है, और वो जो जान हथेली पे लिए वहाँ पे खड़े हैं, आ, उन सबको जय हिंद।
ਐ ਸੋਹਣੀਏ ਮਨ ਮੋਹਣੀਏ, ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਦਿਲ। ਭੁੱਲ ਕੇ ਵੀ ਜੇ ਮਿਲ ਜਾਨੀਏ, ਤੁਰ ਜਾਨੀਏ ਰਸਤੇ ਬਦਲ।